नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रांट जोती सिक्रेट मेश रासी वालों किस उम्र में आपकी किसमत के ताले खुलते हैं और अगर भाग्योदे नहीं हो पा रहा है तब क्या करें जीवन में बहुत ज़्यादा संगर्स है तब क्या करें आज हम आपको यहीं बताएंगे देखिए मेश रासी अगनी तत्तु की रासी है और मेश रासी का स्वामी स्वैम मंगल है सूरे मेस रासी में उच्च के होते हैं हम बात कर रहे हैं आपके किस्मत की तो उसके पहले जान लेते हैं कि जीवन में अगर संघर्स है तो पहले उसे कम करें क्योंकि जीवन का संघर्स जैसे ही कम होगा खत्म होगा आपका भाग्योदे भी हो जाएगा तो सबसे पहले तो ये माल ले ये आपका जानना जरूरी है कि कुंडली के जो मूल त्रिकोन होते हैं न भाग इनके स्वामी लगन पांच नौ खाने के स्वामी बताते हैं कि जीवन में संघर्ष कितना होगा अब पांचमा खाना सबसे ज़्यादा महतोपूर्ण होता है इसे संतान का खाना बुद्धी का खाना भाव और इसके स्वामी को मजबूत होने से जीवन का संघर्ष कम हो जाता है और पांचमा भाव मजबूत हो तो ऐसी दसाओं में कम प्रयास में बहुत सफलता भी मिलती है लेकिन पंचम भाओ अगर कमजोर हो गया तो जादा मेहनत करनी पड़ती है चुटी चुटी चीजों में स्ट्रगल करना पड़ता है अगर आप मेसरासी के हैं आपके जीवन में बहुत संघर से तब आप क्या करेंगे एक तो नियमित रूप से भगवान सूरी को परणाम किया करें अगर आपके पास समय है आप ऐसा कर सकते हैं तो भगवान सूरी को जलर पीत किया करें और वहीं पर खड़े होकर आप चाहें तो हनमान चलिसा का पाठ करें लेकिन अगर आप बच्चे हैं आप पढ़ाई लिखाई करते हैं तब ऐसे में आप क्या करेंगे भगवान सूरे को परणाम कीजिए और गायतरी मंत्र का जब नियमित रूप से कीजिए आपकी जितनी एक्छा उतना ही बार करें लेकिन करें जरूर और साथ ही गुरुवार के दिन किसी भी धार्मी का स्थान पर यानि आप जिस भी धार्म को मानते है न उस धार्मी का स्थान पर जाईए और जाकर पार्टना सुरू कर दीजिए देखिएगा आपका जीवन का संगर्स दीरे दीरे खत्म हो जाएगा अब हम बात करेंगे आपको किस उम्र में किसमत का साथ मिलता है लेकिन उसके पहले जान लेते हैं आपको संपत्ति का लाब किस उम्र में होता है और धन का लाब किस उम्र में होता है देखे धन के बात करें तो में इस वालों के कम उम्र मेरी धन मिलने के योग बन जाते हैं जैसे कि 19, 28, 37, 55 यानि 19, 28, 37, 55 एर में आकस्मिक रूप से बहुत धन मिलने के योग बनते हैं और ये धन और कोई नहीं देता बलकि ये खुद अपनी मेहनत से पाते हैं अपनी काबिलियत से पाते हैं अगर आपको लगे कि धन आने में तो दिक्कत हो रही है तब मा लक्ष्मी को मनाईए करेंगे क्या गुलाब का इत्र की एक छोटी सी बोतल ले आए सीसी रोज रूई में लगा कर थोड़ा सा मा लक्ष्मी के चर्णों में अर्पित क्या करें और बाद में उस रूई को अपने पॉकेट में रखकर आप अपने कारे करें देखिएगा किसमत का साथ में ले लगेगा घन आने लगेगा अब हम आपको बताएंगे किस उम्र में आपको संपत्ती का फायदा होता है देखिए मेस वालों को अपना घर संपत्ती उम्र के 22, 40 और 58 येर में यानि 22, 40, 58 साल में अपना मकान या प्रोपर्टी होने का लाब मिलता है अगर संपत्ती का फायदा नहीं हो पा रहा हो तब आप सिप जी को मनाईए सही प्रयास कीजे आसानी से संपत्ती का लाब होगा तो आज हमने आपको तमाम चीजे बताई जीवन का संघर्स कैसे कम करें यहाँ पर किस गरह को मजबूत करना है धन के लिए कौन से गरह को ठीक करना है और प्रोपर्टी के लिए किस देव को मनाना है आपके जीवन में जो आपको लगता है कि उसको ही ठीक करना है तो आप उसे ही ठीक करें यह बहतर होगा हम आप से विदा लेते हैं अगर पसंद आ रहा हो तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजेगा और हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा हर हर महादे धन्यवाद